सो हेलो एवरीवन, तो आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने एनडीए और सीडीएस का कल एग्ज़ाम दिया था फोर्थ सितंबर को, और उनको expected cut off जानना ताकि वो फर्दर प्लान कर सकें चीज़ों को कि एसएसबी की तैयारी करें आगे, या फिर आगे हम जो हमारा नेक्स्ट अटैम्प्ट रहेगा, जो नेक्स्ट एग्ज़ाम रहेगा यानी कि एनडीए या फिर cds 1 2023, उसके लिए प्रिपेयर करें। तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे आपको कट ऑफ का बेसिक ओवरव्यू देने वाला हूँ कि हाँ, अगर आपका इतना स्कोर आ रहा है, इससे ऊपर या फिर इससे नीचे, तो आपको कैसे चीज़ों को प्लान आउट करना चाहिए। और मुझे पता है कि आप में से काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एयरफोर्स के हैं और उसके रिगार्डिंग कुछ अनाउंसमेंट सुनने के लिए इस वीडियो में आए हैं। तो आपके रिगार्डिंग, आपके रिगार्डिंग इस वीडियो में अनाउंसमेंट नहीं है, ये आपके रिगार्डिंग अनाउंसमेंट होगा आज इवनिंग को। मैंने आप फिफ्थ सितंबर को ही बोला था ना, तो आज इवनिंग को आपको अनाउंसमेंट सुनने को मिलेगा। ये वीडियो है एनडीए और सीडीएस के जो एस्पिरेंट है, या फिर आप में से अगर कोई है जो सीडीएस के लिए आगे प्रिपेयर करना चाहता है तो उसके लिए भी ये वीडियो है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे मैं आपको आगे के लिए भी प्लान बताने वाला हूँ कैसे कैसे चीज़ें आपको करनी है। और एंड I again repeat कि, अ, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो NDA/CDS वाले हैं, Parmar Officer जो टेलीग्राम है उसको ज्वाइन कर लें। और अभी स्टार्ट करते हैं कि कट ऑफ का क्या कैसे आपका रहेगा। तो बाकी अगर मैं सबसे पहले बात कर लेता हूँ उसकी सीडीएस एग्ज़ाम की, ठीक है। तो सीडीएस में अगर देखें तो इस बार जो इंग्लिश का सेक्शन रहा है वो आपको थोड़ा सा अनकन्वेंशनल रहा है, अनएक्सपेक्टेड रहा है, ठीक है। और रही बात जीके की, तो देखो जीके में अगर आपको ये लग रहा है कि नहीं इस बार पेपर बहुत टफ था, इस बार पेपर बहुत टफ था, तो ये मैं आपको बता दूँ ये हर बार ही ऑलमोस्ट जब स्टूडेंट्स दे के आते हैं जीके का पेपर तो टफ लगता है, लेकिन इस बार रिलेटिवली टफर था ये मैं मानूंगा, लेकिन बहुत ज़्यादा था ये भी नहीं मानूंगा मैं, क्योंकि पिछली बार के कंपैरिजन में अगर देखें, पिछली बार साइंस थोड़ा सा इससे इस बार कंपैरिजन में ईजी था, पॉलिटी के कुछ क्वेश्चन थोड़े ज़्यादा थे, पॉलिटी जब भी ज़्यादा आता है तो पेपर ईजी हो जाता है, ठीक है, ये यूपीएससी को भी बात मालूम है। लेकिन इस बार थोड़ा सा हिस्ट्री या फिर एंशिएंट और मेडाइवल से ज़्यादा क्वेश्चंस थे, तो इस वजह से जो है पेपर टफ हो गया। लेकिन बात ये है ना कि अगर आप पॉलिटी के क्वेश्चंस ना कर पाते, अगर आप ज्योग्राफी के क्वेश्चंस ना कर पाते तो दिक्कत होती है आपको। लेकिन जो एंशिएंट हिस्ट्री मेडाइवल होता है ये बहुत ही मतलब कम ही ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो उनको सही कर पाएँ, because चाहे सिविल सर्विसेज के लिए भी बंदा प्रिपेयर कर रहा हो ना, सीडीएस के लिए मैं बता रहा हूँ, सिविल सर्विसेज वाला भी बंदा बैठ जाएगा तो ऐसा नहीं कि वो सारे क्वेश्चन एंशिएंट और मेडाइवल के सही कर देगा। मेडाइवल तो शायद ही कोई पढ़ता है जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज पढ़ते हैं, लेकिन वो जो सीरियस एस्पिरेंट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। और एंशिएंट भी इतना वास्ट है कि उसमें पिन पॉइंट कर पाना कि यहीं से आएंगी चीज़ें काफ़ी मुश्किल होता है। तो यहाँ पे अगर मैं आपको कट ऑफ का एक्सपेक्टेशन बताऊँ तो वही देखो, इसके रिगार्डिंग मैंने आपको बताया भी था कि जिसने भी चीज़ों को ढंग से किया होगा, चाहे यहाँ पे चाहे कहीं पे भी, जो यहाँ पे मैंने आपको लास्ट के फिफ्टीन डेज़ में जो करवाया है, जो मैंने आपको बोला था डायरेक्टली, मैंने प्रूफ भी अपलोड किया है टेलीग्राम पे, तकरीबन जो अभी तक मुझे मैंने प्रूफ के साथ जो मैंने देखा है फोर्टी वन क्वेश्चंस, इकतालीस क्वेश्चंस हैं जो हम लोगों ने सिर्फ पंद्रह दिन में आखिरी में किया था। पॉलिटी का वन शॉट हो गया, ज्योग्राफी का हो गया वन शॉट, बायोलॉजी का, फिजिक्स, केमिस्ट्री जो मैंने बोला था एनडीए के प्रीवियस ईयर से पाँच से छः क्वेश्चन आए डायरेक्टली, प्रूफ आप जाके Parmar Officer Telegram पे देख लेना। एनडीए के प्रीवियस ईयर से सीडीएस में पाँच से छः क्वेश्चन आए हैं, जो कि मैं बार बार बोलता रहता था कि सीडीएस वाले एनडीए के देखेंगे, एनडीए वाले सीडीएस के देखेंगे। तो लास्ट के जब पंद्रह दिन में जो भी स्टूडेंट्स ने इस चैनल पे भरोसा दिखा के ढंग से चीज़ों किया होगा, रिवाइज़ किया होगा, रिविजन किया होगा, वो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
फोर्टी वन क्वेश्चन जो आए हैं, जो यहाँ से आए डायरेक्टली, उसमें से थर्टी फाइव प्लस तो कर ही ले जाएगा। ये मैं बोल रहा हूँ कि हाँ ये थर्टी फाइव प्लस जो हम लोगों ने यहाँ पे की है डायरेक्टली, इनडायरेक्टली तो मुझे नहीं पता कि हाँ हो सकता है मैंने कोई चीज़ आपको एक्स्ट्रा बता दिया हो और वो आ गया हो, वो मुझे नहीं पता। लेकिन ये जो है मैंने पिन पॉइंट करके जो मुझे खुद पता है और जिसका मैंने प्रूफ अपलोड किया है टेलीग्राम पे, ठीक है, तो उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो वही है कि अगर हम लोग अगर और टाइम शायद हम लोग को मिल जाता तो शायद ये जो आंकड़ा ये सिक्सटी प्लस भी पहुँचता। खैर वो आगे की बात है, लेकिन पहले आपको कट ऑफ बता देता हूँ, उसके बाद कि आगे किस प्रकार क्लासेज होंगी आपकी वो भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, सी डी एस हो चाहे एन डी हो। तो ओ टी ए का, ओ टी ए का अगर मैं बात करूँ तो मेरे अकॉर्डिंग जो है अराउंड one zero three, one zero three के अराउंड ये ओ टी ए का रहना चाहिए। और I am ए की अगर मैं बात करूँ तो I am ए का अराउंड वन थर्टी एट। अब इसमें आप सब में plus minus two three, plus minus two आप कर सकते हो, ठीक है, प्लस माइनस टू कर सकते हो। बट जब भी आपका देखो कई, मुझे पता है कि कई जगहों पे आपको बहुत ज़्यादा ज़्यादा कट ऑफ बताया जाएगा, लेकिन वो उतना ज़्यादा कट ऑफ जाता नहीं। जब रियलिटी, जब एकदम आखिरी में जब कट ऑफ निकलता है ना, तब पता चलता है कि जितना सबके एक्सपेक्टेशन, जितना सबने रिलीज़ किया था उससे काफ़ी कम गया कट ऑफ। जैसे कि इस बार C A P F assistant commandant का भी जो पेपर हुआ, बहुत लोग बोल रहे हैं एक सौ पच्चीस, लेकिन एक सौ पच्चीस आप देख लेना जा ही नहीं सकता। मेरे अकॉर्डिंग जैसे C A P F A C की बात करूँ तो वन ज़ीरो एट से लेके वन ज़ीरो ट्वेल्व के बीच में ये रहेगा। फाइनल की हम बात करूँ, जब आएगा तो आप खुद ही देख लेना चीज़ को। खैर अभी सी डी एस और एन डी पर फोकस करते हैं। ए एफ ए का अगर हम बात करूँ तो तकरीबन वन फिफ्टी या फिर one forty eight, one forty eight, one fifty ऐसे आप मान सकते हो, ठीक है। मतलब थोड़ा सा इसमें लोअर साइड रहने के ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा ऊपर तो नहीं जाएगा, ठीक है। प्लस माइनस टू हर जगह वैलिड है। और I N A की अगर मैं बात करूँ तो I N A में तकरीबन आप मान लो one thirty one, one thirty two, ठीक है, ऐसा आप मान के चलो I N A में। ये रहा सी डी एस का, इसे प्लस माइनस टू आप कर सकते हो। अगर आपके इसके ऊपर साइड में है, जैसे जो भी मैंने आपको यहाँ पे नंबर्स लिखे हैं, उससे अगर आपका प्लस फाइव है तो definitely you should start the preparation for S S B. बाकी आपकी रिटर्न के भी अगर आप आगे एलिजिबल हैं तो प्रिपरेशन चलती रहनी चाहिए, बिकॉज आपको नहीं पता है कि एस एस बी में आप कब निकल जाओ। वैसे पूरी उम्मीद है कि हाँ आप एस एस बी क्लियर करो, लेकिन आपको ये पता है एस एस बी में कितना सिलेक्शन रेशियो रहता है, है ना। अगर हम बात कर लें यहीं पे एन डी ए की, फिर उस पर मैं आता हूँ कि आगे कैसे क्लासेस चलेंगे सी डी एस और एन डी ए के लिए, ठीक है। तो एन डी ए की अगर हम बात कर लूँ तो आपको पता है इसमें आपका सेक्शनल कट ऑफ क्लियर करना होता है। तो मैथ्स की अगर हम बात करूँ तो मैथ्स में आपका सेक्शनल कट ऑफ होता है सेवेंटी फाइव, आपको पता है ट्वेंटी फाइव परसेंट जो टोटल मार्क्स का होता है वो तकरीबन होता है आपका सेक्शनल कट ऑफ। और जी ए टी का आपको पता है वन फिफ्टी मार्क्स। और अगर यहीं पे मैं ओवरऑल की बात कर लूँ, ये तो हो गया आपका सेक्शनल मैथ में सेवेंटी फाइव और जी ए टी में वन फिफ्टी। और अगर मैं बात कर लूँ ओवरऑल की, तो ओवरऑल आपको भी पता है, मुझे नहीं पता आपको पता है कि नहीं पता है, लेकिन अगर आप पिछले मेरे अकॉर्डिंग सात आठ बार जो पेपर हुए हैं, मैं पेपर की बात कर रहा हूँ, साल आप मान सकते हो चार साल है ना, तो आप उठा के देखोगे और उसका परसेंटेज निकालोगे तो एक सर्टेन परसेंटेज है जिसके बियॉन्ड वो क्रॉस नहीं किया है, यानी कि और वो सर्टेन परसेंटेज जो है आपका वो जो हाईएस्ट मैं बता रहा हूँ वो गया था थ्री फिफ्टी फाइव, अभी तक मैं बता रहा हूँ थ्री फिफ्टी फाइव, जो अगर पिछले आप सात आठ बार के देखोगे तो थ्री फिफ्टी फाइव हाईएस्ट गया था, ठीक है। तो उसी के अराउंड अगर इस बार के मैं कंपैरिजन करूँ एनडीए के पेपर की, तो एनडीए में जी एटी जैसा आता था हर बार वैसा ही है, टफ नहीं था, वो ठीक था। और एनडीए में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि कितना भयंकर रूप से फंसा है, ठीक है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। करंट अफेयर तो मुझे लगता है शायद ही एक दो ना आया हो, लेकिन सारे क्वेश्चंस जो ढाई सौ करंट अफेयर की महा पीडीएफ आपको दी गई थी, सारे के सारे क्वेश्चन वहीं से थे। पिछली, ये सिर्फ इस बार का नहीं है, पिछली बार भी सारे क्वेश्चन थे, दस में से आठ या नौ महा पीडीएफ से थे, उससे पिछली बार भी थे और इस बार भी हैं, ठीक है। और ये आगे भी कंटिन्यू रहेगा होप। और बाकी साइंस में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, जीके में जो हम लोगों ने पढ़ा, मतलब ये मैं बोल सकता हूँ दावे के साथ कि जिसने भी किया होगा, जो उस ग्रुप में ज्वाइन था, जो टेलीग्राम में बता रहा हूँ, कोई भी स्टूडेंट एंड जीके और साइंस की वजह से तो उसका सिलेक्शन नहीं रुक सकता है, ठीक है। रुकेगा भी तो रुकेगा तो आपका हो सकता है मैथ्स की वजह से रुके। बाकी यहाँ तक कि मैंने इवनिंग में जब आपका एग्ज़ाम था फोर्थ को, तो मैंने थर्ड को इवनिंग में ही पोस्ट किया था वो रेलवे जोन का हेडक्वार्टर, और डायरेक्टली आपका वो क्वेश्चन आया था। खैर वो मुद्दा नहीं, मुद्दे की बात ये है कि अगर आपका मार्क्स मेरे अकॉर्डिंग जो रिटर्न की मैं कट ऑफ की बात कर रहा हूँ तो थ्री फिफ्टी, अगर आपका मान लेते हैं थ्री सिक्सटी प्लस आ रहा है तो definitely you should start the preparation for S S B. Three fifty से लेके आप ये मान सकते हो मेरे अकॉर्डिंग थ्री सिक्सटी तक ये रहेगा इसका बेसिक। अगर मैं रेंज की बात करूँ थ्री फिफ्टी से लेकर थ्री सिक्सटी तक, अगर थ्री सिक्सटी से आपका अबव है डेफिनेटली आप एसएसबी की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। अगर नहीं आ रहा है इससे ऊपर सीडीएस में या फिर एनडीए में, तो बहुत सारे स्टूडेंट ने बोला है सर क्लासेस की रिगार्डिंग इस बार तो हम लोग उतना नहीं कर पाए, पंद्रह पंद्रह बीस दिन ही मैक्सिमम कर पाए, और उसी में से काफ़ी सारे लोग तो एग्ज़ाम क्लियर करके निकल जाएंगे <laughs> और कुछ लोग जो है किसी कारणवश जैसे इंग्लिश में सीडीएस में अगर बात करें कुछ मैथ्स का उनका हो गया लोचा, अगर बात करें एनडीए में तो उस वजह से क्लियर नहीं कर पाएंगे, और या फिर जीके में उन्हें उतना टाइम नहीं मिल पाया रिवीजन के लिए, तो वो बोल रहे हैं कि सर इसके लिए बैच लाइए प्रॉपर और क्लासेस स्टार्ट कीजिए। तो इसके रिगार्डिंग अभी तो मैं कुछ डिक्लेयर नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ बस मैं आपसे ये बोलूँगा कि Parmar Officer Telegram पे आप जुड़े रहना, कुछ ही दिनों में इसके रिगार्डिंग जैसा भी होगा आपको अपडेट सुनने को मिल जाएगा। बाकी ये यहाँ पे भी मैं लेके आऊँगा आपके यूट्यूब पे भी, लेकिन वहाँ पे N D A C D S के पर्सपेक्टिव से मैं वहाँ पे ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ, तो टेलीग्राम पे आप लोग Parmar Officer Telegram पे जुड़ जाना। बाकी अगर ये बात तो श्योर है सर कि अगर मैंने प्रिपरेशन करवाया, स्टार्ट करवाया, अभी मैं क्लियर नहीं बोल रहा हूँ कि करवाऊँगा या नहीं करवाऊँगा, लेकिन अगर मैंने करवाया तो ये तो मैं बोल सकता हूँ कि सिलेक्शन आपका कोई नहीं रोक सकता। जब वो मुझे कॉन्फिडेंस इस बात से कि जब मैंने फिफ्टीन डेज़ आपको पढ़ाया, ठीक है, फिफ्टीन डेज़, और कोई ऐसा नहीं है, पता है मुद्दे की बात ये है या फिर सीखने की बात ये है कि कोई स्पेशल कुछ नहीं करना होता है, ठीक है, है सिंपल, है सिंपल बट ईजी नहीं है, दिक्कत ये है, है सिंपल बट ईजी नहीं है, ठीक है। मेजर जो मैंने लोगों को देखा, अपने देखो जैसे मैं बोल रहा हूँ, ऐसे काफ़ी लोग और बोल रहे होंगे कि <clears throat> देखो सब हमारा पढ़ाया हुआ से आया, ठीक है, लेकिन मेन आपको डिसाइड करना है कि कितना पढ़ाया गया। एक होता है कि इतना पढ़ाया गया और एक होता है इतना पढ़ाया गया, ठीक है। उ-, उस, उसमें से इतनी चीज़ आई और उसमें से भी उतनी चीज़ आई जित-, जितनी कि इससे से आई। तो ये आपको डिसाइड करना है कि कितना पढ़ाया जा रहा है, बिकॉज सारा पढ़ा देना का मतलब नहीं स्टूडेंट वहाँ पे रिप्रोड्यूस कर देगा सारी चीज़ें, ये आपको भी मालूम है, ठीक है। जब आप बैठे होंगे तो आपको ये पता चला होगा कि भाई रिवीजन भी एक बहुत ज़रूरी की फैक्टर होता है। जब आपको इतना पढ़ाया गया, जब आप इतना रिवाइज़ नहीं कर पा रहे हो तो आप इतना कहाँ से रिवाइज़ कर पाओगे, ये जानने की ज़रूरत है। जैसे एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जैसे फिजिक्स हो गया एनडीए में, इतना डीप नहीं आता है, ठीक है, लेकिन फिर भी लोग पढ़ाते हैं, पता नहीं क्यों पढ़ाते हैं लेकिन पढ़ाते हैं, मतलब इतना डीप आता है। उनको पढ़ाना है क्योंकि उन्होंने कमिट कर रखी कि भाई हम डेली एक घंटे की लाइव क्लास होगी, तो भाई डेली एक घंटे की लाइव क्लास होगी तो लेना ही पड़ेगा एक घंटे का लाइव। तो ये जस्ट एग्जाम्पल्स मैं दे रहा हूँ। डेली करंट अफेयर क्लास होगी तो भाई डेली तो लेना ही पड़ेगा। लेकिन मैंने कितने क्वेश्चन दिए आपको, ढाई सौ, ठीक है, आई थिंक दो सौ अस्सी होंगे, दो सौ अस्सी से ज़्यादा करंट अफेयर नहीं थे, है ना, दो सौ अस्सी से ज़्यादा करंट अफेयर नहीं थे, और उन दो सौ अस्सी में ही से ही सारे आपके करंट अफेयर क्वेश्चन आए, राइट। और पिछली बार भी ढाई सौ ही दिए थे ऐसे ही, और उसमें से दो सौ चालीस दिए थे, मुझे अभी भी याद है पिछली बार। तो एक वो होता है और एक होता है कि डेली करंट अफेयर, जहाँ पे डेली करंट अफेयर अगर आप दस पंद्रह दिन के कैलकुलेट करोगे तो वो ढाई सौ हो जाएंगे, है ना। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि एक तो होता है कि बहुत ओशन ऑफ कंटेंट आपको मिल जाए और एक होता है लिमिटेड कंटेंट। तो अगर मैंने आपको दिया तो मैं वो कमिट नहीं करूँगा कि नहीं मैं डेली करंट अफेयर क्लास लूँगा या फिर ये करूँगा वो करूँगा, बस मैं ये कमिट करूँगा कि मैं तुम्हारा, तुम्हारा सिलेक्शन करवा के दूँगा, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है कि कंटेंट लिमिटेड रखना है और लिमिटेड मैं इसलिए रख पाऊँगा बिकॉज जब आप बैकएंड पे मेहनत करते हो पहले से ही प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालाइज करके, तो आपको पता चल जाता है कि हाँ यहाँ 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 से क्वेश्चंस का जो है सोर्स बन रहा है, जो कि एयरफोर्स वाले स्टूडेंट्स को भी पता है करंट अफेयर का महा पीडीएफ, अब एनडीए और सीडीएस वालों को भी पता चल गया। सीडीएस में थोड़ा टिपिकल हो जाता है कुछ क्वेश्चन, लेकिन एनडीए में तो कुछ कहना ही नहीं है, ठीक है। और सीडीएस में यहाँ तक कि जो इवनिंग में क्वेश्चन पोस्ट किया था उत्तराखंड वाला, जो लिक्विड मिरर टेलीस्कोप वाला, वो भी डायरेक्टली आपके आ गया था। खैर अभी बात यह है कि आप में से कितने लोग जो हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं, कमेंट में बताएंगे कि आपका एग्ज़ाम क्रैक हो रहा है कि नहीं। ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप में से कितने लोग का जो है ये इस कट ऑफ के आप जो है पार हो रहे हैं और कितने लोग आगे फ्यूचर फर्दर प्रिपरेशन के लिए रेडी हैं, ये आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।